ये सत्र ओपी चौधरी को देख पा रहे होंगे आप और विजय शर्मा भी मौजूद है डिपिटी सीम विश्णु देव साहि मुख्यमंत्री भी इस वक्त हाँ पर मौजूद है ज्यादा वक्त नहीं जो करेक्ट टाइम साधे बारा बजे का तैय किया था वो पहुच चुक से लेकर महंगाई और तमाम ऐसी चीजे हैं जिनको लेकर आप जरताइक उम्मीद से इस बजट को जो देख रही है उनके लिए क्या होगा फिलाल आप ये ब्रीफ केस भी देख रहे हैं जिस पर लिखा है अमरित काल की नीव वाला बजट आप देखना होगा कि वाकई में ये अमरित काल की नीव वाला बजट होगा या नहीं होगा क्योंकि अब बस कुछी देर में पेश कर दिया जाएगा इस ब्रीफ केस से बजट को पेश करनी के लिए टाब निकाल लिया गया है क्योंकि इस बाद डिजिटल तौर पर डिजिटली बजट पेश किया जाएगा ओपी चौधरी के हाथ में वो टैब भी है अब जिसके बाद थोड़ी ही देर में ओपी चौधरी जो है शुरुवात करेंगे बजट को पेश करने की जो पूरी प्रक्रिया है उसकी शुरुवात हो जाएगी रमन सिंग को आप देख रहे हैं रमन सिंग भी पहुँच चुके हैं तमाम ऐसे निता दिगज जो इस वक्त विधान सभा में मौझूद है आज बेहादी खास दिन बजट को लेकर आज इंतजार निगाहें सबकी टेलिविजन स्क्रीन पर 36 गड की बीजेपी सरकार आज अपना बजट पेश करने जा रही है और इसके लिए आप देख रहे हैं विष्णुदेव साहिपो जो की पहुँच चुके है रमन सिंग पहुँच चुके है इसके अलावा तमाम ऐसे कई दिगज नेता पहुँच चौधरी जो आज बजट इसमुदेव साहिब मंत्री पूंखे मंत्री जी का पहला बजट आ रहा है तो बजट उनके पास आके पढ़ लेते कोई जो भी था उत्तर दूर जाके पढ़े यहां लगाने में क्या दिक्कत लगता जी पढ़ तो अंदर से ही रहे ना बाहर से थोड़े ना पढ़ रहे है मैं कह रहा हूँ अगर उनका वजट है तो उनके पास से पढ़ोना है यहां आप आज इधर आग बढ़ जाएए आज आता हूँ वित्तिवर्श 2425 के आई वियक का उपिस्थापन स्री ओपी चौधरी मानने अध्यक्च मौद है मेरे बियोस्ताक प्रस्त में क्योंकि अभी तक के विधान सभा में इंस्टूमेंट का प्रदसन जा उसको देखकर पढ़ने की परंपरा नहीं रही है और नविधान सभा में इस प्रकार को कोई आदेश है और मैं वित्मंद्री जी के टेवल में देख रहा हूं को लेट अब लेके वो खड़े हैं मैं समझता हूं कि विधान सभा में इस प्रकार के व्योस्था अभी नहीं दी गई है कि प्रकार के जो पुरानी परंपरा है उसके अनुरूप ही उसका वाचन करें ऐसा मैं आप से अपिछा करता हूं कि अधिक्ष भूद्री इस प्रजर्शन पर रोक है उसको देखकर पढ़ने पर रोक नहीं है तो वह प्रजर्शन नहीं कर रहे हैं और वैसे भी विधान सभा को पेपर लेश के और हम लोग बढ़ रहे हैं और आजनी टेक्नालाजी का उप्योग करने का मानने अधर महांची जब अधिक्ष थे हैं और हम तो सब पेपर लेश के और बढ़ रहे हैं आप वो पुराने धर्र में फिर जा रहे हैं कहा के नर्वा गर्वा गुरुवा भारीं फिर आ गए आप पूरा दुनिया दुनिया धरीर अधर मारे अंधर मारे अधर मिली जब दोनागे जर्वा इंद दोनागे कम अधर को शक्रमारे थाल गशार आप यह को आप हैं दर्म जी बैठिये प्लीज आपने को आप लाइन करने की आदत है अपनी तुम बैठिये माननी वितमंत्री जी ने आगरा किया था निविदन किया था मैंने उसको स्विकार कर लिया है उनको अन्मति दी धन्यवाद अध्यक्ष महदे माननी अध्यक्ष महदे 36 गड़ की जनता जनारदर ने कुसासन के खिलाप मुहर लगा कर हमें 36 गड़ महतारी की सेवा करने का उसर प्रदान किया है एतिहासिक जनादेश द्वारा प्रगट कियेगा इसनेह और विश्वास के लिए हम 36 गड़ के तीन करोड लोगों का हिर्दय की घहराईयों से अभार व्यक्ष करते हैं और 36 गड़ को विकास की नियाई उचाईयों तक ले जाने की प्राण प्रतिग्या करते हैं अध्यक्ष महदाए हमारे चारों और चुनावतियों का घना अंधेरा है महिलाएं कानून विवस्था की बिगड़ी स्थिती का सिकार रही युवामन अभिश्वास और आसंकाओं से ग्रसित रहा पिछले सालों में प्रसासनिक तंत्र पट्री से उत्रा रहा और राजकी खाजाना हमें खाली मिला है पर हम अंधेरों के बीच उजाले की तलास करने की ताकत रखते हैं ध्यक्ष महुदै चुनावतियों का घना अंधेरा है कोई भी सार्थक व्यक्ति, कोई भी सार्थक समाज, कोई भी सार्थक सरकार कभी अंधकार के समराज जी को विजय स्री का तिलक नहीं लगा सकती चहुं और चुनाउतियों से घीरे होने के बावजूद हम एक लक्ष और सपना देखने की ताकत रखते हैं अध्यक्ष महदय चुनाउतियों का अंधेरा हमें बच्चन जी की पंक्तियों की स्मराण कराता है पर किसी उजडे हुए को फिर बसाना कब मना है है अंधेरी रात पर दिवा जलाना कब मना है अध्यक्ष महदय यह हमारा सवभाग्य है यह हमारी पिढ़ी का सवभाग्य है कि एक और हम लोग 500 सालों के संघर्ष के बाद स्री राम लला के प्रांड प्रतिष्ठा युद्याधाम में होते हुए देख पा रहे हैं और हमारी पिढ़ी का यह भी सहभाग्य है कि अमरित काल में भारत को दुनिया का सूपर पावर बनाने के लिए माननी प्रधान मंत्री जी के नेत्रितों में किये जा रहे करांती कारी कारियों को भी हमारी पिढ़ी देख रही है उसमें सहभागिता भी निभा रही है माननी प्रधार मंत्री स्री रेंद्र मोदी जी की अथक उर्जा आज हमारे लिए प्रेना का सुरोध बन रही है तो सहज सरल मुख्य मंत्री स्री विश्णूदेव साय जी का कुसल नेत्रित हमारी ताकत बनकर हमारे साथ अध्यक्ष महदै आज देश अमरीत काल में नई उर्जा और नए विश्वास के साथ आगे बढ़ रहा है पूरी दुनिया आज भारत के ओर निहार रही है बिक्सित भारत का सुइस्पस्ट लक्ष सब के सामने है लेकिन दुर्भागी के साथ कहना पड़ता है कि छतिजगर के विकास ग्राण लग गया था भरष्ट और स्वार्थ परक ताकतों ने छतिजगर को दबोच कर रखा था चिंता होती थी कि भारत कि इस विकास यात्रा में हमारे छतिजगर का क्या होगा लेकिन लोक्तंत्र की ताकत ने इन नकारात्मक सक्तियों को पराजित कर दिया अध्यक्ष महदय पराजित कर दिया विश्रोदेव साय जी के नेत्रितों में सुसासन का सुर्योदय हो चुका है अध्यक्ष महोदय अध्यक्ष महोदय किसी सरकार के बजट को महज उसके आई बिया के लेखा जोखा के रूप में नहीं पढ़ा जाना चाहिए बलकि वह किसी सरकार के भविश्य का वीजन होता है एक दस्तवेज होता है जो दसा और दिशा को निर्धारित करता है उस वीजन डाकुमेंट के रूप में उसे पढ़ा जाना चाहिए ध्यक्ष महोदय 36 गड़ की विकास यात्रा की इस मोड पर सवाल उठता है कि हम 36 गड़ को आगे कहां लेकर जाना चाहते हैं हमारी कमजोरियां क्या है हमारी ताकते क्या है short management में एक analysis होता है short analysis strength, weaknesses, opportunities and threats जब हम अपने 36 गड़ का short analysis करते हैं तो हमारे 36 गड़ के कौन कौन से पक्च उभर कर सामने आएंगे इसका analysis जरूरी है ध्यक्ष महोदय देश जब आजादी के सव वर्स पूरा करके विक्सित राष्ट के रूप में पूरी दुनिया में इस्थापित होगा तब हमारा 36 गड़ देश के अन्य राजियों के सांथ सकरात्मक प्रतिस परधा कैसे हुए करते हुए कैसे आगे बढ़ेगा या हमारे सामने एक चुनावती है ध्यक्ष महोदय इसके लिए किस पर्ष सपना एक इस पर्ष लक्ष जरूरी है उस लक्ष तक पहुँचने की रणनीती जरूरी है एक रोडमैप जरूरी है ध्यक्ष महोदय इसलिए हमने तै किया है कि 36 गड़ 2047 तक कैसे एक विकास सील राज्य से विक्सित राज्य बनेगा इसका द्रिष्टी पत्र एक विजन डाकुमेंट हम तयार करेंगे और इस द्रिष्टी पत्र का नाम होगा अमरित काल 36 गड़ विजन एक 2047 एक नॉम्बर सन 2000 को 2000 को एक नॉम्बर के दिन भारत रद सद्धे अटल बिहारी वाजपई जी ने इस राज्य को बनाया था और इसी एक नॉम्बर को इसी साल सन 2024 में ये विजन डाकुमेंट जो अमरित काल 36 गड़ विजन एक 2047 होगा उसे हम इस राज्य की जनता को समर्पि हमारा कमिटमेंट है हमारी सरकार की प्रतिबत धता है अध्यक्ष महदय कहा जाता है कि कोई भी सार्थक व्यक्ति के लिए कोई भी मंजील आखरी मंजील नहीं होती है हर मंजील एक पढ़ा होता है अगले मंजील तक आगे बढ़ने के लिए इसी दर्सन के साथ मोदी जी कह जन तक पहुचने से पहले हमें मध्यम अधिक अर्थात मिर्टम टार्गेट भी बनाने होंगे हम 36 गड़ के लिए तै कर रहे हैं कि 2046 तक हमारा 36 गड़ विक्सित 36 गड़ होगा उस लक्ष तक पहुचने के लिए हमारा मिर्टम टार्गेट क्या होगा वह भी हम निर्धारित करने का प्रयास कर रहे हैं अध्यक्ष महदय जी ने देश की अर्थ विवस्ता के लिए मध्यावधी टार्गेट के रूप में पाट ट्रिलियन और दस ट्रियन डालर एकॉनमी का लक्षे रखा है उन्होंने अगले पास सालों के लिए भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी आ पांच लाग करोड है इसे आने वाले पांच सालों में दोहजार अठाइस तर दस लाग करोड करना हमारा बहुती महत्वा कांची लक्ष है अर्द्यक्ष मुद्यक्ष पिछले पांच सालों की आप तूनला करेंगे तो यह लक्ष बहुत बड़ा दिखाई देगा लेकिन फिर भी इस बड़े लक्ष को हम स्विकार कर रहे हैं और इस चुनावती के लिए आधरनी विश्णुदेव सायजी के नित्रितम हम आगे बढ़ेंगे यह मद्यावधी लक्ष देश को दुनिया की बड़ी अर्थ वियुस्ता बनाने के मोदी जी के महायग्य में हमारा यो इस्थान पर डबल इंजन की सरकार में संग राजिस समन्वै से विकास का नया ध्याय लिखेगा इस पास सालों के अत्यांत महत्वाकांची लक्ष जो जीडिपी को केवल पास सालों में दुगना करने का लक्ष जो हम निर्धारित कर रहे हैं इस महत्वाकांची लक्ष के दस लाग करोड की जीडिपी तक जो पहुचरा चाहते हैं इसको प्राप्त करने के लिए हम आधार भूत रणनितिक इस्तंभ के रूप में फंडमेंटल स्ट्रेजिकल पिलर्स के रूप में दस इस्तंभों की पहचान किये हैं और उसको मैं सदन के समक्ष रखना चाहता हमारा पहला पिलर होगा फोकस अन एकॉनमिक डेवलपमेंट हमारे आर्थिक विकास का केंद्र विंदु होगा ज्यान दूसरा हमारा पिलर होगा तकनीक आधारिस रिफाम और सुसासन से तिवर आर्थिक विकास तीसरा हमारा पिलर होगा तमाम चुनोतियों के बीच अधि प्रभ्योस्ता के सेवा चेत्र की नई संभावनावों पर जोर। हमारा चटमा पिलर होगा सरकार की सारी छमताओं के अतरिक्त नीजी निवेज भी सुनिश्चित करना। हमारा साथमा पिलर होगा फोकस और बस्तर सरगूजा। हमारा आठ्वा पिलर होगा DDP, Decentralized Development Pockets, विकेंद्रिकृत, विकास, Pockets, हमारा नवा पिलर होगा, 36 गढ़ी संस्कृति का विकास, प्रमोटिंग 36 गढ़ी कल्चर, हमारा दस्वा पिलर होगा, क्रियानवयन का महत, Importance of Implementation, इन दस्वा पिलर्स को मैं थोड़ा व्याख्याइट क करना चाहता हूँ, अध्यक्ष महदय, हमारा जो पहला पिलर है, Focus Up और Economic Development, हमारे आर्थिक विकास के केंद्र विंदू जो होगा, वो ज्यान होगा, ज्यान नालेश तो होगा ही, लेकिन इस ज्यान का हमारा अर्थ है, G अर्थात गरीब, Y अर्थात यवा, A अर्थात अन्न अर्थाता और नारी को समर्पित हमारा अर्थिक विकास होगा, अध्यक्ष महदय, भारी मन से मुझे कहना पड़ रहा है, कि पिछले पांच वर्सों में, हमारे चतिस गड़ की पिछली सरकार ने, इन चारो समुहों के साथ तन्याय किया है, ना केवल गरीबों के छत के अला बजारी हुई, दो रुपए में गोवर खरीद कर बुडवत्ता भीहिन कंपोस्ट के नाम पर दस रुपए में जबरन उसे बेचा गया, पिसानों के संबंद में अनेक प्रकार की लूटे हुई, अध्यक्ष महदय, माताओं बहनों को इन्होंने पांस सो रुपए प् प्रत्योगी परिक्षाओं में जो बड़े सपने लेकर हमारे युवा आये थे, उनके साथ अन्याय हुआ, इस संदर्व में, नेल्सर मंडेला जी के कोटेशन को मैं कोट करना चाहता हूँ, अध्यक्ष महदय, किसी देश को बरबात करने के लिए, तबाह करने के लिए, बम, बारूद और मिसाइल की ज़रूरत नहीं होती है, इस सिच्छा की गुडवत्ता को खराब कर देना, और परिक्षाओं में भरष्टाचारी किसी देश को बरबात करने के लिए, परियाप्त होता है, ये विजनरी लीडर नेल्सन मंडेला ने कहा है, अध्यक्ष महदय, परिक्ष महदय, परिक्षाओं में युवाओं के साथ अन्याय हुआ, जिसमें हमारी सरकार ने CBI जाच का निर्ड़ा लिया है, और अभी-अभी EOW में भी FIR दर्जी लिए, गरीब किसान, इवा और महिला, चार जो हमारे केंद्र बिंदु हैं, उन्हें केंद्र बिंदु में रखते हुए, इन्हें उर्जा और सही दिशा और अवसर प्रदान करके, हम प्रदेश की आर्थिक उन्नती में इनकी साभागिता सुनिश्चित करेंगे, ये हमारी सरकार की प्रतिबधता है अध्यक्ष महोदे, अध्यक्ष महोदे, दूसरा जो पिलर है, वह है, तक्नीक आधारित रिफाम और सुशासन से तिब्र आर्थिक दिकास को सुनिश्चित करना, अध्यक्ष महोदे, रैपीट एकुनामिक ग्रोथ ठूट टेक्नोलोजी डिवन रिफा अध्यक्ष महोदे, आज दुन्या आर्टिफिसियल इंटेलिजेंस, डेटा एनलिटिक्स, कंप्रिवेंसिव सिस्टम डेवलपमेंट, सेटलाइट बेस्ट कम्यूनिकेशन, जैसे उच्च इस तरी तक्नीकों से संचालित हो रही है, हम सासन और प्रसासन में तक्नीक के इस रिटार्थ कर पाएंगे अध्यक्ष महोदे, पिछले सरकार द्वारा कोईले पर तक्नीक अधारित आनलाइन रायल्टि सिस्टम को हटा कर, लाल फिता साही अधारित मैनुवल सिस्टम लागू किया गया था, हमारी सरकार प्रसासनी कामकाज की प्रक्रिया में ऐसे कपट पूर्ण मैनुवल हस्त चेक्पों पर पूर्ण विराम लगाएगी और तक्नीक अधारित प्रयोगों के माध्यम से हम सरकार के खजाने के लिकेजों को रोकेंगे और जहांकर की दर्मे ब्रिद्धी नहीं होगी, वहां पर भी पारदर्सी तक्नीकों पर आधारित करारोप को अपना कर सरकार के राजस्व में एतिहासिक ब्रिद्धी करके दिखाएंगे अध्यक्ष महदय और इमांदार करदाताओं को प्रुत्साहित करेंगे अध्यक्ष महदय हमने पूरी इमानदारी के साथ प्रत्येग विभाग के साथ चर्चा करते हुए प्रयास किया कि कहां कहां तक्निकों के इस्तेमाल को बढ़ावा दिया जा सकता है कहां कहां तक्निकों के इस्तेमाल से सरकार के लिकेजों को रोका जा सकता है जनता को अधिक आधिक सुविधाय दी जा सकती हैं इसका हमने बहुत गहन अध्यान किया और इस बजट में मुझे सदन को बताते हैं बड़ा हर सो रहा है अध्यक्ष महोदै कि बिभीन नभी भागों के टेक्नलोजिकल इंटर्वेंशन के लिए ही कुल मिलाकर दो सो चैसट करोर रुपए का आर्थिक प्रावधान किया गया है जिससे सुसासन और पारदर्शिता को हम सुनिश्चित कर सके अध्यक्ष महोदै तकनिकी पर आधारित ये रिफार्म और इस सुसासन ये जो रिफार्म होंगे और गवर्नेंस होंगे यही हमारे जीडीपी के केवल पांस साल में दो गु से हम अपनी जीडीपी को आने वाले पांस सालों में दुगना करके दिखाने की बड़ी चुनावती को सुईकार की है अध्यक्ष महोदै तीसरा हमारा पिलर है अधिक्तम कैपेक्स पूंजिगत व्याय को अधिक आधिक सुनिश्चित करना अध्यक्ष महोदै किसी भी विक आसील अर्थ विवस्था के उच्च विकासदर के लिए पूंजिगत व्याय को आधार इस्तंभ माना जाता है अध्यक्ष महोदै अर्थिक अधियन कहता है कि सो रुपए का पूंजिगत व्याय हम करते हैं तो जीएश्डीपी में 247 रुपए की व्रिध्धी होती है इसलि कि तूलना में 20 पृतिसत की व्रिध्धी करने का का काम किये हैं अध्यक्ष महोदै अधियन की पिछले पांस सालों में ओस्टन आप देखेंगे तो कैपेक्स में व्रिध्धी 5 सालों के व्रिध्ध में 12 पृतिस रही है जब कि इस बजच्ट में हम 20 पृतिस पृतिस Utilization of Natural Resources हमारा 36 गड़ प्राकृतिक संसाद्रों से भरा हुआ है इन संसाद्रों का सुनियोजित उपयोग करते हुए उससे होने वाले लाभों का 36 गड़ के लोगों के बीच न्यायपूर्ण बित्रन सुनिश्चित करना हमारा चौथा पिलर के रूप में इस रणिनिती का हिस्सा होगा हमारा पांचवा पिलर होगा अर्थ वियोस्ता के सेवा छेतर की नहीं संभावनाओं पर जोर 36 गड़ के प्राकृतिक संदरिक के नुरूप इको टूरिजम सर्किट विक्सित करना पांच सक्ती पिठों को विक्सित करके धार्मिक परियतन को बढ़ावा देना आईटी सेक्टर की स्थापना हेल्थ डेस्टिनेशन के रूप में 36 गड़ को विक्सित करना वेडिंग डेस्टिनेशन, बिजनेस टूरिजम, कॉन्फरेंस डेस्टिनेशन जैसे नए उभरते संभावनाओं का लाप प्रदेश को मिल सके इसके लिए रोड मैप तयार करेंगे अध्यक्ष महदे, सेवा छेत्र में सेवा छेत्र में देश की आवस्तन जो जीडिपी पर योगदान है वो करी 55 प्रतिसत के लगभग है जबकि हमारे 36 गड़ की अर्थवी वस्ता में सेवा छेत्र का योगदान अभी मातरी का 30 प्रतिसत है इसे बढ़ा कर ही हम 36 गड़ की आर्थिक उन्नती को सुनिश्चीत कर सकते हैं अध्यक्ष महदे, हमारा चठ्वा पिलर होगा सरकार की सारी छमताओं के अतरिक नीजी निवेश को भी सुनिश्चीत करना हमारे 36 गड़ में आधुनिक आर्थिक दर्शन के नुरूप रेट टेपीजम की इस्थान पर रेट कारपेट की निवेश संस्कृति का हम विकास करेंगे Modern Economic Philosophy जैसे Minimum Government, Maximum Governance EODB, Ease of Doing Business, Ease of Living, Single Window प्रणाली, Online Permission, Minimum Permission जैसे वियोस्थाओं की स्थापना करके हम आर्थिक विकास को सुनिश्चीत करेंगे इसी तार्थम्य में PPP अर्था Public Private Partnership के आधर्च प्रयोगों के लिए नीती आयोग, अखिल भारती प्रबंधन संस्थान, IEMS जैसे विशेसक्य संस्थाओं का हम सहयोग लेना सुनिश्चीत करेंगे इन सब सहयोग लेते हुए जो Private Investment है उसको भी बढ़ावा देने का हम काम करेंगे हमारी रणनीती का सात्वा पिलर होगा अध्यक्ष महुदय, Focus on, Buster and Sargooja Buster Sargooja की ओर भी देखो, यह हमारी आर्थिक रणनीती का सात्वा इस्तंभ हो पिछले पांच वर्सों में, कांग्रेश के कारिकाल में, Buster Sargooja छेत्र आर्थिक विकास की द्रिष्टी से चूते रहे है इन छेत्रों की एर कनेक्टिविटी को बढ़ाने के लिए सार्थक पहल की जाएगी इको टूरिजम डेस्टिनेशन, नेचोरोपेथी डेस्टिनेशन के रूप में विक्सित करने हेतू प्रयास किये जाएगी बस्चर छेत्र में लगुप अनुपच के प्रसंसकरन हेतू उद्योगों की इस्थापना की जाएगी सर्गुजा छेत्र में उद्यानी की मचली पालन जैसी संभावनाओं को भी प्रोसाहित किया जाएगा इस प्रकार समन्मित प्रयास करते हुए इन छेत्रों की आर्थिक संभावनाओं को पूरी तरह से मुर्थ रूप प्रदान किया जाएगा यह हमारी रड़नीती का सात्वा इस्थापना करने पर हमारा जोर होगा चतिजगर का उत्तरी भाग मध्यमैदानी भाग और दक्षिडी भाग की अपनी अलग-अलग आर्थिक विशिश्चताएं हैं इन विशिश्चताओं के नरूप तिब्र आर्थिक विकास की विकेंद्रिकृत नीती पर काम करते हुए विकेंद्रिकृत विकास पॉकेट्स अर्थाट डिडीपी की इस्थापना को हम सुनिश्चित करेंगे रायपूर भिलाई जैसे छेत्रों की अपनी अलग विशिश्चता है इसलिए इसके आसपास के छेत्रों को स्टेट कैपिटल रिजन के रूप में विक्सित करने की योजना तयार की जाएगी इस छेत्र को विश्विश्चतरी आईटी सेक्टर, वेडिंग डेस्टिनेशन, एजुकेशन डेस्टिनेशन, हेल्थ केर डेस्टिनेशन के रूप में विक्सित करने की हमारी रणनीती होगी नवारायपूर अटलनगर में इस बजट में लाइबलिहुट, सेंटर अप एक्सिलेंस यहम दूर्ग में सेंटर अप एंटर्पेनियोर्शिप, दूर्ग जिले में सेंटर अप एंटर्पेनियोर्शिप की स्थापना करने का लक्ष रखा गया है इससे दुर खभिलाई में IT सेक्टर को प्रमोट करने का उसको प्रोसाहित करने का हमारा क्रांती कारी प्रयास होगा इस्टार्ट आप Iss को प्रोसाहित करने के लिए इनक्योवेशन सेंटर की स्थापना था बिपियो था बिजनेस प्रोसेस आउट जोर्सेंग KPO, Knowledge Process Outsourcing को आकरसित करने के लिए इन छेत्रों में IT पार्क की स्थापना के लिए हम रणनीती बद्ध और विजनरी धंग से कारी करेंगे नवारायपूर में IT अधारित रोजगार्स रीजन हेतू Plug and Play Model का विकास किया जाएगा इससे आर्थिक विकास और रोजगार्स रीजन के नए आउसर विक्सित होंगे रायपूर, नवारायपूर, अटलनगर, विलासपूर, दोर्ग, भिलाई, अंबिकापूर, जग्दलपूर, कोर्बा, रायगड जैसे प्रमुख नगरों को विकास के ग्रोथ हिंजन के रूप में विक्सित करने की एक रणनीती बध्य योजना के तहत हम काम करेंगे कोर्बा, जांजगीर, रायगड, उर्ला, सिल्तरा जैसे छेत्रों के अनुरूब और द्योगी करण की नीती को आगे बढ़ाएंगे मैदानी क्रिसी प्रधान जीलों में क्रिसी अधारित विकास को बढ़ावा दिया जाएगा ग्रामिर अर्थवियस्था को मजबूती प्रधान करने के लिए भी विसेश फोकस किया जाएगा हमारे रणनीती का नवा इस्तंभा ध्यक्ष महोद है चत्तिसगर ही संस्कृती का विकास हमार चत्तिसगर राज्य हर उननिस सो चपन ले संदू हजार तक सोसन के सिकार रही है ये 44 साल के बीच मा लगभग 4 दसक तक कांग्रेश के एक छत्र राज रही है लेकिन कांग्रेशर चत्तिसगर नवा राज्य नहीं बनेश चत्तिसगर के नवा राज्य के रूप में कनुई स्थापना करीश तो भाजपा के परधान मंत्री श्री अटल भिहारी बाजपेई जी है 36 गड़ी बोलीला राजभाखा बनाये के बूताला भी अगर कोई करीश तो भाजपा के सरकार है करीश अवया बे रामा 36 गड़ के बानी भाखा तीज तिहार परंपरा संस्कृती साहित लसबल आगू बढ़ाये के बूतावर हमर संकल्प है अध्यक्षम हो दै हमर जो 36 गड़ के प्रती जो भावना है हमर सरकार के उलम मुंगेली जीला के रहुया केदार पर हार जी है कविता के रूप में बड़ा अच्छा तरीका से व्यक्ट करे है मर के देव लोग जण जाते हूँ मर के देव लोग जण जाते हूँ कनू जनम जन पाते हूँ 36 गड़ा च्छाव करे बर मैं च्छानी बन जाते हूँ कवी की कल्पना है और यही हमारे सरकार की कल्पना है हमारी सोच अध्यक्षम होदै कि मरने के बाद हमको कोई देव लोग नहीं चाहिए मरने के बाद हमको कोई पुनर जनम नहीं चाहिए हम 36 गड़ को छाव करने के लिए छानी बनना चाहते हैं अध्यक्ष महदय यही हमारे सरकार की खावना है अध्यक्ष महदय हमारी रणनिती का दस्वा इस्तंभ होगा क्रियान्वेंड का महत्तु इंपोर्टेंस अप इंप् भी शंती मुखे मृगा अध्यक्ष महदय सेर कितना भी बलसाली हो उसके मुख पर मृगा आके खुद प्रवेश नहीं कर जाती है उसे अगर मृग का सिकार करना है तुद्यम करना पड़ता है बिना उद्यम के कोई कार्य पूर्ण नहीं होता है प्रति बद्धता और समर् हमारी रड़नीतिक महत्पूर्ण हिस्सा है पिछली सरकार ने गड़बो नवा चतिजगड का ख्याली पुलाव परोसा और नतीजा निकला अध्यक्ष महदय बोर्बो चतिजगड इन्हों ने कहा गड़बो नवा चतिजगड और नतीजा निकला बोर्बो चतिजगड हम गरबों से पहले करबों पर ध्यान के अंद्रित करेंगा अध्यक्ष महोदय। यही हमारा संकल्भ है। अध्यक्ष महोदय मोदी जी ने बदलबों बदलबों का नारा धिया था। वो हमारे लिए चुनावी और राजनितिक स्लोगन मात्र नहीं था ध्यक्ष महोदे या उस समय के भरष्ट तंत्र को बदलने के लिए था तो यह नारा आज भी हमारी सरकार आने के बाद भी उतना ही प्रासंगिक है जो 36 गड़ की आर्थिक और सामाजिक विवस्था को बदल के लिए अद्यक्ष महोदे ये बादल वो बदलबो के नारा का भी प्राय हमारे लिए बहुत दूर तक है अब यह स्लोगन 36 गड़ के तीन करोड लोगों के उद्ध्यम से विकास सीL 36 गड़ को विक्सिच 36 गड़ में बदलने के लिए अद्यक्ष महोदे ये बदल वो सग्य संस्थाओं के प्रामर्ज की लगातार अवश्यक्ता हुग देश और दुनिया में चल रहे बेस्ट प्रैक्टिस को हम एडॉप्ट करने के लिए उनको अपनाने के लिए पहल करेंगे और इस पूरे नालेज प्रोसेसिंग की ब्रेनिस्टॉर्मिंग की प्रक्रिया को एक संस्थागत स्वरूप प्रदायन करने के लिए हम 36 गड़ आर्थिक सलाहकार परिशद, 36 गड़ एक इकनॉमिक एडवाजरी काउंसील का गठन करेंगे ए विश्टू देश साय जी ने, इस सरकार ने निरना लिया अध्यक्ष महोदय, सांस्कृतिक राष्टबाद के प लगत करते हूए अटलभ्हारी वाजपईजी ने कहा है भारत कोई भूमी का टुकड़गा नहीं है, जीता जाकता राष्टपूरुस है, यह वंदन की धरती है, यह अर्पन की धरती है, यह तरपड की भूमी है, इसकी नदी नदी हमारे लिए गंगा है और इसका गंकर कं लिए और मरेंगे तो इस भारत के लिए और मरने के बाद भी गंगा जल में बहती हुई हमारी अस्यों को कोई कान लगा कर सुनेगा तो एक ही आवाज आएगी भारत माता की जए अध्यक्ष महुदय यह हमारी सांस्कृतिक राष्टबाद का समर्पन की लाइने हैं हमारे सां अध्यक्ष महुदय राम चरित मानस में गोस्वामि तुलसीदाज जी ने राम राज को परिभासित करते हुए कहा है दैहिक, दैविक, भावतिक, तापा, राम राज का हुँ नहीं ब्याप़ा अध्यक्ष महुदय सांसन का ऐक ऐसा मौडल जिसमें जंता के सारेरिक, मानस भौतिक, सभी प्रकार के कष्टों को दूर किया जा सके ये राम राजी की उदात कल्पना है इसी प्रकार की परिकल्पना हमको दीन द्यार उपाद ध्याजी के सिध्धान्त में मानवेकात्मवाद में भी दिखती है जब वो कहते हैं सरीर, मन, बुध्धी, आत्मा और चित् की कृत विकास पर ध्यान किंद्रित करने की बात करते हैं राम राजी की आउधारना को आदर्स मान कर हम लगातार कारी करेंगे अध्यक्ष महदै और गुड गवर्नेंस, रिफॉर्म्स सारे चीजों को इंप्लिमेंट करने के लिए पूर्ण समर्पड के साथ हमारी सरकार स इकनॉमिक सर्वे के नुसार इस्थीर दर पर वर्स 2023-24 के राज्य के GSDP में 6.56% की व्रिधी अनुमानित है जब किसी आउधी में देश के पूरे देश की आउसद जीडिपी में 7.32% की व्रिधी हुई है प्रचलित दर पर राज्य का सकल घरिल उत्पाद जो 2022-23 में 4.64. अनुमानित है इस प्रकार प्रचलित दर पर GSDP में पिछले वर्स की तूलना में 8.9% की व्रिधी अनुमानित है वर्स 2023-24 का GSDP का जो ग्रोथ रेट है 6.56% का ग्रोथ रेट ए राष्ट्री आउस्था 7.32% से भी कम है जो अर्थ विवस्था की धीमिगति को इस पर्ष ट है वर्स 2030 तक 10 लाग करोड के सकल घरिल उत्पात के लक्ष को हासिल करने के लिए हमें पूंजिगत निवेस्थ में परियाप्त बृध्धी करनी होगी साथी क्रिसी के अलावा बिनिर्मान और सेवा छेत्रों में पारदर्सिता के साथ युद्धिस्तर पर कारिय करने की जबर है इसे बढ़ाने की हमको आश्यक्ता है 36 गर के लिए मोधी की गरंटी के इस बजट में प्रावधान के अध्यक्ष महोदय जिनका मैं जिक्र करना चाहता हूँ कैबिनेट की पहली बैठक में ही हमने प्रधान मंत्री आवास योजना के लंबित 18 लाग घरों का निर्मान पूरा करने का निर्णे लिया है इसके लिए दुईती अनुपूरक बजट में 3800 करोड रुपए का प्रावधान किया गया था और 2024 25 में 8379 करोड रुपए का प्रावधान हम कर रहे हैं अध्यक्ष महदे महतारी वंदन योजना की स्विक्रिती भी हमारे कैबिनेट द्वारा हमारी सरकार द्वारा दी जा चुकी है एक मार्च सन 2024 से योजना के तहट पात्र महिलाओं को 12,000 रुपए वार्शिक का भुक्तान किया जाएगा मोधी किये गारंटी को हम पूरा करनेगा अध्यक्ष महदे 25 दिसंबर 2023 को सुसासन दिवस के अउसर पर 12,000,000 से अधिक किसानों को 3,716 करोड रुपए के लंबित बोनस की रासी की भुक्तान की जा चुकी है और किसानों के लिए क्रिसी उन्नती योजना अंतरगत इस बजट में 10,000 करोड रुपए का प्रावधान किया गया मोधी की गरंटी के तहट इस बजट में हर घर निर्मल जल अभियान को पूरा करने के लिए जल जीवन मिसन में 4,500 करोड रुपए का प्रावधान किया गया गया इस से लोग स्वास्थी आंतरिकी विभाग का बजट पिएची डिपार्टमेंट का बजट पिछले वर्स की तूलना में दो गुना बढ़ गया है ग्रामिर विकास विभाग के बजट में भी बड़ी बृद्धी हुई है तेंदू पत्त संग्रहकों को प्रती मानक बोरा पच्पन सो रुपए की दर्स से संग्रहन सुल्क भुकतान करने का भी निर्णय हमारी सरकार के द्वारा लिया जा चुका है अध्यक्ष मोदै हमने संकल्प लिया था कि भूमिहीन क्रिसी मजदूरों को दस जार रुपए प्रती वर्स की दर से उन्हें सहायता करेंगे इसके लिए इस बजट में दीन दयाल उपाध्याय भूमिहीन क्रिसी मजदूर योजना प्रारंब की जा रही है जिसमें पांसो करोड रुपए का प्रावधान किया गया है PSC परिच्छा के घोटाले की जाच का कारिय सीव्याई को सौपने का हमारी सरकार ने निर्ने लिया है भविश्य में पूर्ण पारदर सिता के साथ PSC परिच्छा का आयोजन सुनिश्चित किया जाएगा और आवस्यक रिफाम PSC में सुनिश्चित किये जाएंगे यह संकल्प हमारी सरकार ने लिया है यवाओं के लिए 36 गड़ उद्यम क्रांती योजना वर्ष 2024 पचीस इसी वित्य वर्ष से चालू करने का प्रावधान किया गया है इसी बजट में प्रावधान किया गया अध्यक्षमोदर State Capital Region के विकास की योजना तयार करने के लिए इस बजट में पांच करोर रुपए का प्रावधान किया गया है Invest India की तर्ज पर Invest 36 गड़ आयुजित करने के लिए भी इस बजट में प्रावधान किया गया हध्यक्षमोदर मोधी की गरंटी के तहट सक्ति पीट पर योजना का डिप्यारियों निर्मार कारियों को आगे बढ़ाने के लिए पांच करोर रुपए का प्राउधान किया गया सांस्कृतिक राश्टरवाद और स्री राम लला के प्रती प्रदेश की जनता की अपार आस्था को देखते हुए हमारी सरकार ने स्री राम लला दर्सन योजना मोधी की गरंटी के तहट चालू किया है और इसके लिए इस बजट में 35 करोर रुपए का प्राउधान किया गया क्रिसी छेत्र के कुछ महत्पून प्राउधानों का मैं जिक्र करना चाहूंगा राज्य के गरामीर छेत्र में किसानों यम भूमिहिन क्रिसी मजदूनों की स्थिती में सुधार के लिए क्रिसी यम सहायक गतिविधियों के प्रोस्थान हेतू समन्वीत प्रयास किया जाएगा क्रिसी विभाग के बजट में बिगत वर्ष की तूलना में 33% की वृधि करते हुए कुल 13,438 करोर रुपए का प्राउधान किया गया किसानों को साकारियम ग्रामीर बैंकों से ब्याज मुक्त क्रिसी रिन उपलब्ध कराने के लिए पहले 2003 से पहले 15-16% की दर से ब्याज दर पे रिन मिलता था अध्यक्ष महदय जिसे पिछली भाजबा की सरकार ने सुन्य परतिसत्तक लाया था और इसी योजना को आगे बढ़ाने के लिए रिन उपलब्ध कराने के लिए 8500 करोड की साक सीमा निर्धारित की गई है और ब्याज अनुदान के रूप में 317 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है अध्यक्ष महदय क्रिसी से संबंधित कुछ महतपूर्ण महाविद्यालेओं की स्थापना की जा रही है इस बजट में जो प्रावधान है मैं आपके समक्ष रखना चाहूँगा अध्यक्ष महदय कुनकुरी जिला जस्पूर में क्रिसी बेवसाय प्रबंधन महाविद्यालेओं अनुशंधान के अंद्र की स्थापना की जाएगी राम चंद्रपूर जिला बलरामपूर में पोस्ट हारवेस्ट मैनेजमेंट और प्रोसेसिंग टेकनलोजी महाविद्यालेओं की स्थापना की जाएगी खडगवा जिला मनेंद्रगड चीरमिरी भरतपूर में क्रिशी महाविद्यालेओं की स्थापना की जाएगी प्रधान मंत्री मस्य संपदा योजना अंतरगत ग्राम सतरेंगा में परियतन विकास की दृष्टी से एकवा पार की स्थापना की जाएगी इसके लिए पांच करोर रुपए का बजटी प्राउधान किया गया है क्रिशी में आधुनिक उपकरणों के प्रयोग को बढ़ावा देने के लिए क्रिशी अभियांतर की संचनाला की स्थापना राज इस्तरी नवीन क्रिशी यंत्र परिछन प्रयोग साला के भवन का भी प्रावधान किया गया है दूर्ग एवं सरगुजा जिले में क्रिशी अंतरी कारियाला की स्थापना की जाएगी राजशानी कुर्वरकों की जाच के लिए सरगुजा जिले में गुडवत्ता नियंतरन प्रयोग साला की स्थापना की जाएगी उद्यानिकी को बढ़ावा देने के लिए 14 विकास खंडों में नवीन नर्शरी की स्थापना की जाएगी यहां पुर्व से संचालित 20 नर्शरियों में अतिरिक्त पद स्रिजित किये जाएंगे पसुआव सधालय कुमारपूर यहां माडी सरई जिला मनेंद्रगट चिर्मिरी भरतपूर यहां पसुआव सधालय कोलेंजरिया जिला जस्पूर का पसुची किस सालय के रूप में उन्नैन का प्राउधान किया गया हद्यक्षमाद ग्राम भोरिंग जिला महासमुन ग्राम चरोदा जिला सक्ती ग्राम किर्गी, जिला राजनन गाउं ग्राम खैरवना, जिला मनेंद्रगट चिर्मिरी भरतपूर तर ग्राम मतासी, जिला जस्पूर में नवीन हेचरी की स्थापना करके मस्य पालन को प्रप्रोसाहित किया जाएगा सिचाई से सम्मन्दित कुछ महत्पूर्ण प्रावधानों का मैं उलेक करना चाहूंगा अध्यक्ष मोहदय सिचाई रगबे के विस्तार के लिए नवीन सिचाई परियोजनाओ हेतू तीन सो करोड रुपय की रासी का प्रावधान किया गया है सम्मभावित सिचाई परियोजनाओं की सुची में 10 करोड से अधिक लागत के 156 कार्य भी प्रस्तावित किये गए है लगू सिचाई की चालू परियोजनाओ हेतू 692 करोड नाबाड पोसित सिचाई परियोजनाओं के लिए 433 करोड तथा एनिकट यमिस्टाफ डेम निर्मार हेतू 262 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है केलो सिचाई परियोजनाओं की नहरों का काम रायगर जिले में वर्सों से अधूरा था किसानों के खेतों तक पानी पहुँचाने के लिए नहर निर्मार के काम को पूरा किया जाएगा इसके लिए 100 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है जल संसाधन के बेतर प्रबंधन हे तू डिजिटल सूचना प्रनाली विक्सित की जाएगी इसके लिए राज जल सूचना केंदर की स्थापना हे तू एक करोड चपन लाख रुपए का प्रावधान किया गया है एक टेक्नलाजी का उप्योग है जल संसाधन भी भाग में द्यक्ष मोदे सीचाई बानों की देखभालें मरमत के लिए छोटे-छोटे मरमत कारियों के लिए बानों में पानी भाता रहता है द्यक्ष मोदे उसी चीज को ध्यान में रखते हुए राज्य बान सुरक्षा संगठन का प्रिथक से सेटप स्विक्रित किया गया है सीचाई बानों की सुरक्षा के लिए इस बजट में 72 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है इससे सीचाई बानों की छमता का धिक्तम उपयोग किया जाना संभव हो सकेगा साकारिता के सेत्र में साकार से सम्रिध्धी की ओर के दृष्टिकोड को साकार करने के लिए साकारी समितियों की लावप्रदता या मुत्पादक्ता को बढ़ाने के लिए हम प्रतिबद्ध है सो प्राथ्मिक प्रिसी साक साकारी समितियों में खाद एवं बीच भंडारन हेतू गोदाम निर्मान के लिए 26 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है चत्तिरगर राजसाकारी बैंक द्वारा विशेष प्रकार के आवस्यक प्रसिक्षण संचालित किया जा सकें इसके लिए प्रसिक्षण संस्थान का निर्मान किया जाएगा और उसके लिए इस बजट में पांच करोड रुपए का प्रावधान किया गया है अध्यक्ष महदे पंचायत्यम ग्रामीर विकास विभाग के अंतरगत इस वर्ष के बजट में सत्तर प्रतिसत की वृध्धी करते हुए सत्रा हजार पांस सो उनतीस करोड रुपए का प्रावधान किया गया है प्रधार मंत्री आवास योजना ग्रामीर के अंतरगत जो आवास निर्मार करने हैं उसके लिए इसी बजट में आठ हजार तीन सो उनत्तर करोड रुपए का प्रावधान किया गया है ग्रामिर छेतरों में रोजगार के आउसर श्रीजित करने है तू महातमा गांधी ग्रामिर रोजगार गरंटी योजना के लिए दो हजार साथासी करोड रुपए का प्रावधान किया गया है प्रधार मंतरी ग्राम स्टक योजना में नमीन सडकों के निर्माड यो मरतमान सडकों के संधारन हेतू 841 करोड रुपए का प्राउधान किया गया है। जन्मन योजना अंतरगत 19 जीलों में PBTG वसाहटों को मुख्य मार्ग से जोडने के लिए सडक यों पूल निर्माड हेतू 300 करोड रुपए का प्राउधान किया गया है। जन्जाती वर्गों का विकास विशेश रूप से कमजोर जन्जाती समों के विद्यार्थियों हेतू कबीरधाम, गरियाबंद, कोरिया, बलरामपूर, सरगूजा, धमतरी, गौरेला पेंडरा, मर्वाही, जस्पूर यों नरायनपूर में संचालित आवाशी प्राउधान किया गया है। गाला, कोदबा, बागबहरा, लोदाम, दुल्दुला, लवाकेरा, पंडीपानी, कासाबेल, बटाईकेला, कुनकुरी, देवगार, मंगारी, बतवली, घाटवर्रा, नवापारा, लखनपूर, कमलेस्वरपूर, प्रिमेट्रिक अनुसुचित जन्जाती, कन्या करजी, धौरपूर, बोंदा, अंबिकापूर के भवन, निर्मार हित्तु प्रावधान किया गया है। प्रिमेट्रिक अनुसुचित जाती बालक छात्रवास, महासमुन, प्रिमेट्रिक अनुसुचित जाती बालक छात्रवास, बाजार अतरिया, कोर्बा, कर्तला, एवं प्रिमेट्रिक अनुसुचित जाती कन्या छात्रवास, अंबिकापूर के भवन, निर्मार हित्तु प् में किया गया है पास संभाग मुख्यालेओं में नवीन इस्टात को तर छात्रवास की स्थापना हेतू दो करोड चालिस लाख रुपए का प्राउधान किया गया है जीला मुख्याले बलरामपूर में सव सीटर आदिवासी कृड़ा परिशर की स्थापना एवं भवन निर् हमार हेतू तीन करोड दस लाख रुपए का प्राउधान किया गया है अनुसुचित जाती और जन जाती तता पिछ़वर्ग के विद्यार्थियों को UPSC की परिक्षा में संग लोग सेवा आयोग द्वारा आयोजी सिविल सेवा परिक्षा की तैयारी के लिए के लिए के ल पूना के लगभग व्रिद्धी करते हुए 200 बच्चों के लिए UPSC की तयारी कराने का प्राउधान किया गया है अध्यक्ष मोदै पोच्ण एवं खाद्य सुरक्षा अंतरगत प्रधान मंत्री जी द्वारा गरीब कल्यार योजना के तहत देज भर के 80 करोड हिद्ग्राह को आगामी पांच वर्स तक नेशुल खाद्यान उपलब्ध कराने का निर्णय लिया गया है इस बजट में मुख्यमंत्री खाद्यान सहायता योजना अंतरगत 3,400 करोड रुपए का प्राउधान किया गया है ध्यक्ष मोदै मैलाओं यों बच्चों में कुपोशन से बच प्रदेश वासियों को पेजल उपलब्ध कराने के लिए प्येची विभाग के अंतरगत गत वर्स के बजट को लगभग दो गुना बढ़ाते हुए 5,047 करोड रुपए का प्राउधान इस वर्स किया गया है ध्यक्ष मोदै bastards इसमें हर घर नल योजना मोदी जी की जो है उसे पूरा करने के लिए 4500 करोड रुपए का प्राउधान इस बजट में किया गया है ध्यक्ष मोदै जल जीवन मिसन की मॉनिटरिंग के लिए डैस बोर्ड यम राज्य पोर्टल का निर्मान किया जाएगा यहां भी टेकनलोजी का उप्योग करके हम विवस्था को दुरूस्त करने का प्रयास कर रहे है ध्यक्षमोद है शिकायत निवारन यम नए कनेक्षन है तू आनलाइन आवेदन की विवस्था सुरू की जाएगी जल की गुडवत्ता की आनलाइन मॉनिटरिंग सुनिश्चित की जाएगी वाड्राफ नगर जल आवर्धन योजना है तू एक करोड ब्यासी लाग का प्राउधान किया गया है ग्रामों में पे जल प्रदाई है तू एक सो दस करोड रुपए का प्राउधान किया गया है नगरी जलप्रदा योजनाओं के लिए 26 करोड रुपए का प्राउधान किया गया है मात्री सक्ती और नव निहालों का विकास महतारी वंदर नियोजना अंतरगत सभी पात्र महिलाओं को 12,000 रुपए वार्षिक DBT के माध्यम से भुकतान किया जाएगा इससे महिलाओं के स्वास पोशन यम आतनिर्भरता में बृद्धी होगी सक्षम आगणवारी केंद्र यम पूरक पोशन अहार हेतू 700 करोड रुपए का प्राउधान किया गया है पूर्व से संचालित समानुद्देश वाली योजनाओं को समायोजित करते हुए तो बहुत सारी मल्टिप्लिसिटी थी स्कीम्स की अध्यक्ष महोदै उसके करण 10 नवीन अम्रेला योजना प्रारम की जाएगी इसके लिए 628 करोड रुपए का प्राउधान किया गया है प्रधान मंत्री मात्री वंदन योजना के लिए 117 करोड रुपए का प्राउधान किया गया है ग्राम पंचायतों में महिलाओं के विकास यवं ससक्ती करण हेतू आयोजित होने वाले कारिक्रमों के लिए महिला सदन बनाने की एक नवीन योजना हमारी सरकार द्वारा प्राउधान की जये गई है इसके लिए 50 करोड रुपए का इस बजट में प्राउधान किया गया है खेल एवं युवा कल्यान पारंपरिक खेलों को पुनर जिवित करने के लिए 36 गढ़िया क्रिडा प्रोस्थान योजना प्राउधान की जाएगी इसे तू 20 करोड रुपए का बजटिय प्राउधान किया गया है जस्पूर जिले के कुनकूरी में मौडन खेल स्टेडियम का निर्मान किया जाएगा इसे तू दो करोड रुपए का प्रावधान किया गया है इंडोर स्टेडियम कांप्लेक्स की स्थापना हेतू भी चार करोड रुपए का प्रावधान किया गया है प्रदेश के पांच नवीन जो जीले गठित हुए है इन्हें पिछली सरकार ने गठित किया है वह जिला कार्यलेओं की स्थापना हे तू दो करोड़ पचास लाख रुपए का प्राउधान खेलेओं युवा कल्यार विभाग के अंतरगत किया गया है कला, साहित, खेल वं समाज सेवा के छेत्र में युवाओं के युगदान को प्रोसाहित युवा रत्र सम्मान दिया जाएगा इस मद में एक करोड़ पचास लाख रुपए का प्राउधान किया गया है भू राजस्व विवस्था का सुद्रिण ही करण राइपूर, बिलासपूर यवं दूर्ग जीले में राजस्व प्रकरणों के सिग्र नीरा करण हेतू तहसिलदार यवं नायब तहसिलदार के अतरिक्त न्यालेओं की स्थापना की जाएगी अध्यक्ष महोद है राइपूर तहसिल ऐसे तहसिल अध्यक्ष महोद है जहां बस्तर संभाग के सभी जीलों में जीतने राजस्व प्रकरण नहीं है उससे ज़्यादा एक एक तहसिल पर हैं इसलिए वहाँ पे अतरिक्त पत स्रीजित करके राजस्व विवस्था को दुरुस्त किया जाएगा इसे तूर तहसिल दार के 30 और नायब तहसिल दार के 15 नवीन पदों के स्रीजन का प्रावधान किया गया गया भू नक्सों का जियो रिफ्रेंसिंग कराया जाएगा तप्रत्येग भुखंड में युवेल पीन नंबर देते हुए भू अधार का जारी किया जाएगा नगर भू अभी लेखों को सिविल न्यालेओं से लिंक किया जाएगा इससे सिविल न्याले दोरा भूमी संबंधी प्रक्रणों में पारित आदेसों के परिपालन में भू अभी लेख का सुधार कारिय आनलाइन प्रक्रिया से संभव हो सकेगा भूमी व्यप्यवर्तन की प्रक नक्सल आपरेशन में जाने वाले राज्य पुलिस बल के लिए उच्च गुडवत्ता युक रेडी टू इट फूड की विवस्था हेतू बजट में प्रावधान किया गया है। नवीन साइबर पुलिस थानों की स्थापना के लिए बजट में प्रावधान किया गया है। करोड रुपय का प्रावधान किया गया है। जेलों की विवस्था से संबंधित विभिनकारिय जैसे बंदी बैराक, सीसी रोड, अवासिय भवन यवं बाउंडरी वाल निर्माड हेतू 32 करोड रुपय का प्रावधान किया गया है। पुलिस अधिकारियों यवं कर्मचारियों जो कर्मचारी रहते हैं, उनको थाना छेत्र में ही रहने को मिल सकें, दूर दराज के नकसल प्रभावी छेत्रों में वे रह सकें। इसके लिए 139 करोड रुपय के पुलिस चौपी धाना यवं अन्य भवनों के इर्माड हेतू 51 करोड का प्रावधान किया गया है। जीला मुंगेली में फास्ट ट्रेक कोड की स्थापना के लिए 9 पदों का स्रीजन और इस कोड की स्थापना का प्रावधान किया गया है। प्रावधान किया गया है। नियाईक करमचारियों के 289 आवासी भवनों के निर्मान के लिए कुल 21 करोड रुपय का प्रावधान किया गया है। उच्च नियाला भवन में वीडियो कांफ्रेंसिंग बिवस्था ये वीडियो वाल की स्थापना तर जेल एवं अधिनस्थ नियालेव में लाइव स्ट्रीमिंग ये रिकार्डिंग हे तू अतिरिक सेटप येवं कंप्यूटर उपकरनों की बिवस्था के लिए 15 करोड र नगरी सुविधाओं का विकास नगरी छेतरों में सब के लिए आवास हाउसिंग फर आल योजना अंतरगत एक हजार दो करोड रुपए का प्राउधान किया गया है सहरी छेत्रों में बुनियादी सुविधाये प्रदान करने के लिए अमरित मिसन योजना अंतरगत 795 करोड यम अधोसरंचना विकास मद अंतरगत 700 करोड रुपए का प्राउधान किया गया है राइपूर यम बिलासपूर में स्मार्ट सिटी के लिए 404 करोड रुपए का प्राउधान किया गया है सालिड वेस्ट मैनेजमेंट के लिए 206 करोड यम यूजड वाटर मैनेजमेंट के लिए 166 करोड तो सिवेश्ट ट्रिट्मेंट प्लांट की स्थापना के लिए 30 करोड रुपए का प्राउधान किया गया है नगरी चेत्र में इस्थित स्लम बस्तियों में स्वास्विधाओं के लिए 300 करोड रुपए का प्राउधान किया गया है नगर पंचायत कुनकूरी, परतापपूर, लोर्मी यव मनेंद्रगड में ड्रेनेस सिस्टम यवं सीरेट ट्रीटमेंट प्लांट की स्थापना के लिए 7 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है प्रदेश के 168 नगरी निकायों में यी गवर्नेंस के तहट बजट यव अकाउंटिंग मॉडियूल इस्थापित करने के लिए 47 नगरी निकायों में प्रापर्टी सर्वे किये जाने हे तू जियाएस अधारीत साफ्ट्वेर निर्माड करने के लिए भी बजट प्रावधा किये गए हैं इससे प्रापर्टी टेक्स की प्राप्तियों में पार्दर्शिता आएगी इन कारियों के लिए 30 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है नगरी निकायों में अध्यक्ष मोदै राइपूर में एक नालंदा परिसर बना है एक ऐसा लाइबरेरी राष्ट प्राप्ना की जाएगी और इसके लिए 148 करोड रुपए का बजटी प्रावधान किया गया है सहरों में जल की सुधता के आटोमेटेड जाँच यम प्रदर्शन प्रारंब किया जाएगा रतनपूर और डोंगरगण में पेय जल की गुडवत्ता सुनिश्चित करते छोटे घरों के लिए 15 दिवस के अंदर कंप्यूटराई जाच प्रावली के माध्यम से भवन निर्माड के अनुमति की विवस्था लागू की जाएगी अध्यक्ष मोहदै प्रधान मंत्री इबस सेवा अंतरगत वहनों इबस क्रय करने हेतू 103 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है इससे इलेक्ट्रिक वहनों को प्रोचसान मिलेगा और ये ग्रीन एनरजी की दिशा में हमारा एक बड़ा कदम होगा State Capital Region के एक क्रित विकास योजना तयार करने के लिए पांच करोड रुपए का प्रावधान किया गया है IT इनेबल सेवाओं के अनुकूल अधो सरथ न विक्सित की जाएगी इसके लिए भी पांच करोड रुपए का प्रावधान किया गया है नवारायपूर, अटलनगर में केंद्री विद्यालय, मेडिकल हब यव आंतरिक मार्गों को मुख्य सरक से जोडने के लिए 30 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है। सिटी डेवलपमेंट एवं इन्वेश्मेंट प्रावधान किया गया है। चंद्रपूर, दंतेवाडा, कुदरगड इन पांचों इस्थानों के को विक्सित करने के लिए योजना तयार की जाएगी इसे तूँ 5 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है। विभागवार महत्पूर अभिलेखों को डिजिटल स्वरूप देने के लिए चत्तिदगर वेब अभिलेखागार में जन समानने को सुविधा के लिए उपलब्ध कराया जाएगा। इसे तूँ 3 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है। अध्यक्ष महदै हमारे वनवाशियों की भासा अधिवासी भाईयों की भासा गोंडी भासा है। गोंडी भासा के विकास है तूँ हिंदी एवं चत्तिदगरी भासा से गोंडी भासा में अनुवात करने वाले साब्ट्वेर कर निर्मान किया जाएगा। इससे गोंडी भासा की उप्योग को बढ़ावा मिलेगा इसे तु 2 करोड़ 50 लाख रुपय का प्रावधान किया गया अध्याक्ष महोदै चतिस गड़ में गोंडी हलवी जैसी आदि भासाएं हैं इन आदि भासाओं के सरक्षन एवं संवर्धन के लिए चतिस गड़ आदि भासा परिसत का भी गठन किया जाएगा तु 1 एवं जलवायू परिवर्तन तेंदू पत्त संग्रहकों को प्रती मानक बोरा 4,000 रुपय से बढ़ाते हुए 5,500 की दर से संग्रहन सुल्ट का भुगतान किया जाएगा वं छेत्रों में इको टूरिजम को बढ़ावा देने के लिए नई नीती जारी की जाएगी वारिजिक व्रिक्षा रुपन को बढ़ावा देने के लिए किसान व्रिक्ष मित्र योजना प्रारम की जाएगी इसके अंतरगत नीजी भूस्वामी यम सास्की यम अर्ध सास्की संस्थाओं को वाणिजिक व्रिक्षा रुपन के लिए साहता अनुदान प्रदान किया जाएगा इसे तू 60 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है प्रदेश के वनों के सनरकषन यम समवर्धन से जूड़े कारियों के क्रियानवयन हे तू केंपा योजना में 1000 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है वार्सिक कारियोजना के नुरूप वनों के प्राकृतिक पुनुरुत पादन हेतू दो सो चालिस करोड रुपए का प्रावधान किया गया तेंदू पत्तर संग्राहक परिवार के सदस्यों को चरण पादुका वित्रित करने हेतू 35 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है लेमरू हाथी रिजर्ब परियोजना अंतरगत फलदार प्रजातियों का ब्रिक्षा रूपन चारागाह विकास जल क्यू प्लब्धता तथा हाथी मानाव द्वंद के कुसल प्रबंधन के लिए रैपीड रिस्पॉंस टीम के गठन और अर्ण्य कादियों है तू 20 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है बार नावा पारा अभ्यार अर्ण्य में परियतन सुईधाओं के विकास है तू 1 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है विभाग के कादियों का वेब या मोबाइल बेस प्रेटफार्म तयार किये जाने की उद्देश्य से प्रशाशन सुद्रीनी करण योजना अंतरगत 14 करोर 70 लाख रुपए का प्राउधान किया गया है वन भी भाग दोरा किये जाने वाले लकडियों की निलामी के लिए आनलाइट आक्सन पोर्टल का उप्योग सुनिश्चित किया जाएगा शिक्षित प्रदेश विक्षित प्रदेश राष्टी सिक्षानिती 2020 को ततपरता से लागू किया जाएगा चरणबत धरूप सी इसका क्रियानवायन करते हुए प्रदेश के बच्चों यवाओं को उनकी विशिष्ट योग्यता के नुरूप विकास के अवसर प्रदान किये जाएगे डिजिटल यवं आर्टिफिस्यल इंटेलिजेंस आधारित इकोसिस्टम के माध्यम से सिक्षा की विवस्ताओं को प्रोसाहित किया जाएगा सिक्षकों की भरती यमपद इस्थापना के लिए पोटल अधारित पार दर्शी विश्वस्नी यम सुगम विवस्ता लागू की जाएगी राष्टिय सिक्षानिती 2020 के प्रावधानों के अनुरूप, रिसर्च, इन्नोवेशन, गुडवत्ता उन्नेयन, आधिकारियों के लिए 36 गड़ हायर एजुकेशन मिशन का गठन किया जाएगा राष्टि इस्तर पर इस्थाफित भारतिय प्रवध्यों की संस्थानों की भाति, प्रदेश के विविन्न छेत्रों में, चर्णबध तरीके से, छतिगर प्रवध्यों की संस्थानों की इस्थापना कि जाएगी पंडित रवी संकर सुक्र विश्विद्यालाय रायपूर में स्टार्ट अप इन्नोवेशन यम रिसर्च को बढ़ावा देने के लिए सेंट्रल इंस्टूमेंटेशन फेसलिटी का उन्नैन किया जाएगा इसे तुद दो करोड रुपए का प्रावधान किया गया है सहीद महेंद्र कर्मा विश्विद्यालाय बस्तर में 20 नवीन सिक्षण विभाग में 33 नवीन इसनातक एवं इसनातक उत्तर पाठ्थिकरम प्रारंब किये जाएगे इसे तुद बजट में प्रावधान किया गया है पंडित रवी संकर सुक्र विश्विद्यालाय रायपूर में वेवसाय मुलक पाठ्थिकरम के रूप में वारिज अध्यान साला प्रारंब किये जाएगी अप्राधिक नियाईक तंत्र में निस्पक्ष परिख्ण एवं जाच के लिए उप्योगी सिद्ध हो रही फॉरेंसिक साइंस विशय हे तुद अध्यान साला प्रारंब किये जाएगे इसे तुद भी बजटी प्रावधान किये गया है हवन विहीन 20 सास्की महाविद्यालेओं के नवीन भवन निर्माड हे तु 20 करोड अन्य निर्माड कारियों के लिए 10 करोड 50 लाग रुपए का प्रावधान किया गया है 15 सास्की महाविद्यालेओं में इसनातक इस्तर के नवीन विशय और संकाय खोले जाएगे 22 सास्की महविद्यालेओं में इसनातकोत्तर इस्तर के नवीन विशय प्रारंब किये जाएंगे सूरजपूर, गरियाबंद, कोंडा गाओं, सुक्मा यवं बलरामपूर में जिला सिक्षा यवं प्रसिक्षर संस्थान डाइट की स्थापना की जाएगी भवन विहीन 57 सास्की हाई स्कूलों यव 49 सास्की हाई सेकंडरी स्कूलों के भवनों का निर्मान किया जाएगा इसके लिए बजट में 100 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है नवा रायपूर अटल नगर में संगीत महाविध्यालय यम ग्राम बेंदरी विकास खंड अभनपूर में जिला रायपूर में सास्की महाविध्यालय प्रारंब किया जाएगा इसे तु भी बजटी प्रावधान किया गया है नवारायपूर अटल नगर में लाइबली हुट सेंटर अप एक्सिलेंस की स्थापना की जाएगी पिपरिया जीला कबीर धाम में नवीन और द्योगीक प्रसिक्षन संस्थान की स्थापना की जाएगी इसके लिए एक करोड रुपए का बजट प्रावधान की जाएगा है विद्यार्थियों एम आम जनता में विज्ञान के प्रती रुची उत्पन करने विज्ञान के मुल्भुस इधानतों को समझने के उद्देश से राजधानी में साइन्स सिटी की स्थापना की जाएगी इसके लिए 34 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है खगोल विज्ञान की लोगप्रियता को जन मानस तक पहुचाने के उद्देश से सूरजपुर जिले में एश्ट्रो पार्क की स्थापना की जाएगी इसके लिए 2 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है स्वास्विधाओं का सुद्रिधी करण प्रदेश के बीपियल परिवारों को 5 लाग तक जम एपियल परिवारों को 50,000 तक नहिसूल का स्वास्थ स्विधाद लेने के लिए आईश्मान कार्ट जारी किये जाएगी इसके लिए आईश्मान भारत प्रदान मंत्री जन आरोग योजना के साथ सहीद वी नरायाट सिंग आईश्मान स्वास्थ योजना संचालित की जाएगी इसके लिए 1500 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है स्वास्चंबंदी विभिन्य कारिकरमों के क्रियानवयन है तू राश्ट्रिय स्वास्थ मिसन योजना में 1821 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है अध्यक्ष महोदै, प्रदेश का प्रसिद्ध मेडिकल कॉलेज है बिलासपूर का 36 इंस्टिट्यूट अप मेडिकल साइंसे इसका भवन जरजर होकर बरसों से चला आ रहा है चत्तिदगर अविज्ञान संस्थान बिलासपूर के नव निर्माण के लिए 700 करोड रुपए के लागत से नवीन भवन का निर्माण किया जाएगा सास्किय चिकिस सालाय महविद्यालाय रायपूर का 1220 अस्पताल में उन्नेयन किया जाएगा एवं इसके लिए 776 करोड की लागत से 720 अस्पताल के भवन निर्माण किया जाएगा अंभिकापूर में सूपर इस्पेसिलिटी हास्पिटल की स्थापना की जाकर अंभिकापूर मेडिकल कॉलेज के साथ सेयोजित करते हुए अखिल भारती और विज्ञान संस्थान की तर्ज पर मचिकिस्सा सुईधाओं का विकास किया जाएगा इसके लिए 50 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है राज्य के अस्पतालों को गुरुवत्ता उन्नेयन की दृष्टी से राष्टी गुरुवत्ता आस्वासन मानक NQAS सर्टिफिकेशन कराया जाएगा इसे तू 12 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है राजनाद गाव मेडिकल कॉलेज में ट्रामा सेंटर की स्थापना है तू दो करोड सत्तर लाख रुपए का प्रावधान किया गया है नवीन पांच जीले, खैरागड छुई खदान गंड़ाई, मनेंद्रगड भरतपूर चीरमिरी, सारंगड बिलाईगड, गौरेला पेंडरा मरवाही एवां सक्ती में सिविल सर्जन्सा अस्पताल अधिक्षट एवां मुख्यची किस्वें स्वास्त अधिकारी कालेलेओं की स्थापना की जाएगी मनेंद्रगड चीरमिरी तथा पुनकूरी में 220 बिस्तर अस्पताल की स्थापना की जाएगी बस्तर में नर्सिंग कॉलेज की स्थाप कोटर हेतू भी इस बजट में प्रावधान किया गया है डिकेस के सुपर स्पेसिलिटी हॉस्पिटल रायपूर यम फीजियो थरेपी महाविद्याला रायपूर में छात्रा वास निर्माढ हेतू दो करोड रुपए का प्रावधान किया गया है तीन सो प्रात्मिक स्वास्तकेंद्र पचीस जीला चिकिस सालेओं तम अर्तालीस क्रियासील फर्स्ट रिफरल यूनिट के लिए लैप टेकनिशियन के 373 पदों का प्रावधान इस बजट में किया गया है प्रात्मिक स्वास्तकेंद्र खडगवा जीला मनेंद्रगर चीरमिरी भरतपूर को सामुदाइक स्वास्तकेंद्र के रूप में 99 के लिए 37 पदों का प्रावधान किया गया है उप स्वास्त केंद्र गोलावन जिला कॉंडा गाउं को प्रात्मिक स्वास्त केंद्र में उन्यान है तु बारा पदों का प्रावधान किया गया है सहरी स्वास केंद्रों में फिजियो थेरिपी, मानसिक स्वास, नसा मुक्ती तथा योग संबंधी परामर्श सिवाओं के लिए मुख्य मंत्री सहरी स्वास कारिक्रम अंतरगत तीन करोड़ पचास लाक रुपए का बज़ती प्रावधान किया गया है। मनेंद्रगड, सूरजपूर, बलरामपूर या मकोंडा गाओं में जीला अयुरुवेद कारियालाय प्रारंभ किये जाएंगे। छै आयुरुवेद और सधालय रतनपूर, जीला कोरिया, सेमरिया, जीला रायपूर, निकूम, जीला दूर्ग, चित्रकोर, जीला बस्तर, सूपे बेड़ा, जीला गर्याबन, तथा रेरुमा खुर्द, जीला रायगड में खोले जाएंगे। जीला अयुरुवेद कारियला सूरजपूर में दस बिस्तर के पॉली क्लिनिक की स्थापना की जाएगी। इसके लिए इस बजट में 500 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है। इसके लिए इस बजट में 500 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है। करने के लिए सारवजनिक इंफ्राइस्ट्रक्चर को दिव्यांग अनुकूल बनाने के प्रती भी इस बजट में बजटी प्रावधान किये गये हैं। बारिज एवं उद्योग भी भाग वर्तमान उद्योग निती की समिख्षा करके नई उद्योग निती जारी की जाएगी। इसमें राज्य में उपलब्ध क्रिसी उद्पाद, वनोपज एवं खनीज संपदा तर रोजगार मुलक उद्योगों की स्थापना का ध्यान रखा जाएगा। और नए उद्योगों को बढ़ावा देने के साथ साथ, गोर सेक्टर में पूर्वसे कारेरत उद्योगों के छमता विकास के लिए भी अनुकूल आउसर प्रदान किये जाएगे। प्रदान किया गया है। प्रतेश प्रदेश में अत्याधुनिक 36 गड़ स्टार्ट अप हब नालेज प्रोसेस आउट सोर्सिंग इकाईयां इस्थापित करने यम्राज्य में एक सम्रिद नवचार परिष्टिकी तंत्र तयार किये जाने है तू स्टार्ट अप सम्मिट का आयोजन कर किये जाने का भ प्रद्धानी में राष्टि इस तरफ पर जो यूनिटी मॉल का कॉंसेप्ट है उसी तरह का यूनिटी मॉल रायपूर में इस्थापित किया जाएगा इस्थानी उत्पादों को बढ़ावा देने के लिए इसकी लागत लगभग 200 करोड रुपए होगी और इसके लिए 80 क करोड रुपए का इस बजट में प्रावधान होगा 50-30 सेंटर से मिलेगा उर्जा विभाग 5 HP तक के क्रिशी पंपों को वार्षिक 7500 यूनिट तक निसुल्क बिद्दुत प्रदाय हेतू 3500 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है योजना में 96,96,000 क्रिशी पंपों को लाब मिलेगा हाब बिजली बिल योजना अंतरगत 43,34,000 घरेलू उभोगताओं को 400 यूनिट की खपत तक हाब बिजली बिल योजना का लाब परदाय किया जा रहा है इसके लिए 1274 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है क्रिशी पंपों के उर्जी करण हेतू 200 करोड रुपए का बजटी प्रावधान किया गया है क्रिशकों को सीचाई की सुविधा हेतू, सोलर सीचाई पंपों की स्थापना हेतू, 670 करोड रुपए का बजटी प्रावधान किया गया है। बीपेल उभोकताओं को प्रति महा 30 यूनिट की खपत पर निसुल्क बिजली प्रदाय की जाती है। इसे तू, एकल बत्ती कनेक्शन योजना अंतरगत, अनुदान मद में 540 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है। आने के लिए IT अधोसरंचना का तेजी से विकास किया जाएगा। राजधानी मुख्यालाई से लेकर ग्राम पंचायत इस्तर तक प्रसासनिक कारियों में IT इनेबल सर्विसेस को बढ़ावा देने के लिए सभी विभागों में कुल मिला कर 266 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है। रणनीती का एक महत्पूर्ण इस्तंभ है। इन टेक्नोलाजिकल एक्सपरिमेंट्स को सही धंग से संचालित करने के लिए 36 गर सेंटर फर स्मार्ट गवर्नेंस की स्थापना का भी प्रावधान इस बजट में किया गया है ताकि टेक्नोलाजी रिलेटेट चीजों को अच्छे तरीके से इंप्लिमेंट किया जा सकते। राज्य सासंद्वारा संचालित सभी प्रमुक जनकरल्यारकारी योजनाओं की एकजाई मॉनिटरिंग अटल डेस्बोर्ड के माध्यम से की जाएगी इसके लिए पांच करोड रुपए का बजटी प्रावधान किया गया है। सास्किय धन के आई व्यकी धैनिक निगरानी के लिए एकिकरित वित्तिय प्रबंधन सूचना प्रनाली इफमिस 2.0 प्रारंब की जाएगी। का प्रावधान किया गया है। ग्रामिर छेत्रों में वाई-फाई के माध्यम से हाट स्थापित कर प्रदेश भर में इंटरनेट की पहुँच बढ़ाई जाएगी। इसे तु प्रथम चरण में एक हजार ग्राम पंचायतों में वाई-फाई की सुविधा के लिए प्रावधान किया गया है। सासन के विभिन विभागों द्वारा उप्योग किये जा रहे इपरिसंपत्ती, मोबाईल एप यम वेबसाइड की साइबर सुरक्षा हेतू अवश्यक जाच यम सर्टिफिकेशन की विवस्था की जाएगी। अधोसरंचना निर्मान प्रदेश में अधोसरंचना विकास यम पूंजी गत व्याय को प्रोसाहित करने के लिए लोक निर्मान विभाग के लिए 8,017 करोड रुपए के प्रावधान सहित, कुल 22,300 करोड रुपए का पूंजी गत मद में व्याय का प्रावधान इस इवरेज कैपेक्स में बारा प्रतिसत की ही वृद्धी हो रही थी। पूल 1690 नवीन निर्माण कार्य प्रस्तावीत हैं इसमें 1268 सड़क कार्य हेतु 737 करोड, 349 ब्रियाद या मध्यम पूल निर्माण हेतु 175 करोड, 55 भवनों के निर्माण हेतु 20 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है। अधो सरंचना खर्चों में जगदलपूर, बिलासपूर यम अंभिकापूर एयरपोर्ट हेतु सुरक्षा उपकरण यम अन्य विवस्ताओं को निर्मित करने के लिए 30 करोड रुपए का बजटिय प्रावधान किया गया है। जसपूर हवाईपट्टी यम बलरामपूर हवाईपट्टी के उन्य विवस्ताओं सुधार हेतु 16 करोड 20 लाख रुपए का बजटिय प्रावधान किया गया है। रेल लाइनों के लिए भी इस बजट में बड़े प्रावधान किये गये हैं जीला मनेंद्रगट चिर्मिरी भरतपूर यम जीला कोरिया अंतरगत सहरों के विकास और इस्थाइत्व के लिए रेलवे की महतपूर परियोजना चिर्मिरी नाकपूर हाल्ट की नई रेल करोड रुपय का प्रावधान किया गया है। जाएगा राज्य की राजस्व प्राप्तियों का प्रमुक्ष्रोद वस्तू एवं सेवाकर गूट्स एंड सर्विसेश टेक्स इस्टेट जी स्टी है वस्तू एवं सेवाकर के संकलन में सुधार एवं पारदरसीता के लिए राज्य मुख्यालाय में बिजनेस इंटेलिजेंस यूनिट की इस्थापना की जाएगी इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यो मसीन लर्निंग का उप्योग करते हुए डेटर डिवन फ्रॉड एनलिसीस सहीद राजस्व समर्धन के अन्य उपाय सुनिशित किये जाए इस हे तू इस बजट में 9 करोड 50 लाक रुपए का प्रावधान किया गया है जिएस्टी संबंधी अपीली मामलों के त्वरित निराकरण हे तू अधिकरण की स्थापना के लिए 5 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है आबकारी करावंचन के प्रकरणों पर नियंत बजटी प्रावधान किया गया है। इसके लिए 10 करोड रुपए का बजटी प्रावधान किया गया है। वर्स 2024-25 का बजट अनुमान सदन के समक्ष प्रस्तूत करता हूँ। वर्ष दोजार चोबिस पचीस में 1,47,500 करोड रुपए की कुल प्राप्ति का अनुमान है जो गत वर्ष की अनुमानित प्राप्तियों से 22 प्रतिसत अधीक है पिछले पांच वर्षों में बजट के साइज का जो अवसत ग्रोध था वो आठ प्रतिसत था जबकि पिछले बजट की तूलना में इस बजट में हम 22 प्रतिसत की वृद्धी बजट के आकार में कर लाएं कर प्राप्तियों में राज्जिकी राजस्व प्राप्तियां 68,400 करोड केंद्र से प्राप्तियां 57,500 करोड यम पूंजिगत प्राप्तियां 21,600 करोड रुपए अनुमानित है वर्ज 2024 प्राप्तियों के लिए विनियोक का आकार 1,60,568 करोड का है सकल वियसे रिनों की एदाईगी यम पुनर प्राप्तियों को घटाने पर सुद्ध वियाए 1,47,446 करोड अनुमानित है राजस्वियाए 1,24,840 करोड यम पूंजी गत वियाए 22,300 करोड रुपए का होगा वर्ज 2023 प्राप्तियों के लिए प्राप्तियों किया गया है जो गत वर्ज की तूलना में 20% अधिक है प्रदेश में अनुसुचित जन जाती वर्ग यम अनुसुचित जाती वर्ग के विकास के लिए आदिवासी उप योजना मद में 33% यम अनुसुचित जाती विशेज घटक योजना मद में 13% रासी का विशेज प्रावधान किया गया है वर्स 2024-25 के बजट में समाजिक छेत्र के लिए 45 परतिशत आर्थिक छेत्र के लिए 35 परतिशत जम समाने सेवा के छेत्र के लिए 20 परतिशत का प्रावधान किया गया है राज कोशी इस्थिती अध्यक्ष महदय हमारी सरकार द्वारा राजस संग्रहन के लिए आधुनिक तकनिकों का उप्योग तता प्रसासन को सरल यम पारदर्सी बनाने की उपाय किये जा रहे हैं इससे बिना कोई नया कर अधिरोपित किये राज्यके स्वयम के राजस्व में 22 प्रतिशत की व्रिद्धी का हमने बड़ा लक्ष्य रखा रहे हैं 17 दिसंवर 2018 की इस्थिती में राज्यका कुल रिंड भार 41,695 करोर रुपया था जो बिगत 5 वर्सों के दोरान लगव 99,520 करोर रुपय हो गए इस प्रकार राज्य निर्माण के पस्चात 18 वर्सों में लिये गए रिंड से भी अधिक रिंड पिछली सरकार द्वारा केवल 5 वर्स के दोरान लिया गया जन्वरी 2024 की स्थिती में राज्यका कुल रिडभार राज्यके सकल घरिल उत्पाद के था जीड़िपी की तूलना में 18 प्रतिशत है वर्स 2024-25 में राज्यका सकल वित्तिय घाटा 19,696 करोड रुपे नुमानित है जिसमें केंद्र से पुझीगत व्याय हेतू विशेश सहायता रिंड 3,400 करोड रुपे सामील है भारत सरकार के निर्देश सनुसार या राज्यके वित्तिय घाटे का भाग नहीं है अता इसे कम करने पर राज्यका सुद्ध वित्तिय घाटा 16,292 करोड रुपे होगा जो राज्यके जीडिपी का 2.9 प्रतिसत है इस प्रकार एफार बियेम एक्ट में निर्धारित 3 प्रतिसत की सीमा के भीतर है राज्यकी कूल राजस्व प्रतियां 1,25,900 करोड रुपे जम कूल राजस्व भी है 1,24,840 करोड रुपे है अता वर्स 2024-25 में राजस्व आधिक 1,060 करोड रुपे का होगा अर्थातिया बजट रिवन्यू सर प्लस राजस्व आधिक के वाला बजट है कर प्रस्टाव अध्यक्ष महुदै वर्स 2024-25 के लिए कोई नया कर प्रस्टाव नहीं है ना ही करों की दर में कोई बृद्धी का कोई प्रस्टाव अध्यक्ष महुदै भारत के यसस्वी प्रधान मंत्री स्री नरेंद्र मोदी जी की अगवाई में भारत आज बिश्व गुरु की भूमिका में पुना आ गया है आज हम बिश्व की पाँचवी सबसे बड़ी अर्थविवस्था बन चुके हैं केवल दस सालों में ग्यार्वें इस्थान से आगे बढ़ते हुए हमने पाँचवें इस्थान तक की छलांग लगाई है कभी बीच में साफ सपेरों के देश की दुर्भागी जनक पहचान बना दिये गए भारत को आज बिश्व महासक्ती के रूप में देखा जा रहा है अमरित काल में अगले पांस सालों के भीतर ही मोधी जी के नित्रित्व में हम बिश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थविवस्था बनने की और अग्रसर है हम ना केवल इस विकास के भागीदार है बलकि इस विकास में हमारा बढ़ चरकर योगदान भी अपिक्षी थे भले ही हमने अनेक अतिहासी कुप लब्धियां हासिल की हैं लेकिन अध्यक्ष मोधै यह समय रुकने का नहीं है मोधी जी के सब्दों में कहूं तो यही समय है सही समय है जब हम कमर कसकर माभारती और छत्तिजगर महतारी को उसके पुरा वैभा के पुनर इस्थापना चल रहे महायग्य में भागिदार बने भरी हमने बहुत कुछ हासिल किया है लेकिन अभी भी बहुत कुछ प्राप्त करना सेस है यह समय रुक जाने का नहीं है अध्यक्ष मोधै बलकि देश की प्रगती के साथ चलते रहने का है देश के तेजी से विक्सीत हो रहे राज्य के सोच को हमारी सरकार के दर्सन को मैं कुछ पंक्तियों के माध्यम से प्रगट करना चाहता हूँ गहन सघन मनमोहक वनतरू गहन सघन मनमोहक वनतरू मुझको आज बुलाते हैं किन्तु किये जो वादे मैंने याग मुझे आजाते हैं अभी कहां आराम बदा यह मूक निमं चलना है अभी तो मुझको मीलो मुझको चलना है हमारी सरकार का वीजन हद्यक्ष महुद है हम काफी चले हैं इस प्रक्रिया में अनेको लोगों का योगदान रहा है और आगे और दुरुद गती से चलते रहेंगे आदरनी विश्णुदेव साय जी के नित्रितों में ये पालनहारी सरकार है जो 36 गड़ को नई उचाई पर पहुँचाएगी जो 5 लाग करोड के GDP को 10 लाग करोड GDP तक पहुचाने का बड़ा लक्ष लेकर चल रही है जो एक विजन डाकुमेंट एक नॉम्बर सन 2024 को प्रस्तूत करने जा रही है अमरित काल 36 गड़ विजन एट 2047 जो विकास सील 36 गड़ को विक्सीट 36 गड़ में परिवर्तित करने वाला होगा अध्यक्ष महदय अधर्णी मुख्यमंत्री स्री विष्णुदेव सायजी के नित्रित में वर्ष 2024 पचीज का बजट 36 गड़ की विकास यात्रा की दिशा में हमारा पहला कदम है राम काज की नहीं बिनों हमें कोई इस भी स्राम नहीं है इस भावना के साथ वर्ष 2024 का वार्षिक वित्तिय विवरन तता अनुदान की मांगें मैं सदन के समक्ष प्रस्तूत करता हूँ अध्यक्ष महदय जय हिन जय 36 गड़ मैं आई वे एकपर समान शर्चा के लिए दिनांग 12 और 13 फरवरी 24 की तिधिया नियत करता हूँ आई वे एकपर समलित अनुदानों की मांगों पर कटवती प्रस्ता की सूचना सरीवार दिनांग 10 फरवरी 24 को अपराण 3 बजे तक दी जा सकती है कटवती प्रस्ताओं के प्रपत सूचना काराले में प्राप्त किये जा सकते हैं अध्यक्षी दिर्गा में विदान सभा के पूर अध्यक्ष श्री प्रेम्प्रकास पांडे जी उपस्तित हैं सदर्ण की ओर से उनका स्वागत करते हैं सभा की कारवाही दिनांग सोमवार बारा फरवरी 24 को ग्यारा बजे तक के लिए इस्थागित तुछ तीज़ का बजट पेश किया गया है एक लाग सेनतालिस जार पांक सो करोड का बजट इस बार पेश किया गया है बजट में 22 फीसदी की बहुत्री हुई है पिछले बजट के मुकाबले और धार्मिक परेटन को बढ़ाबा दिये जाने का यहाँ पर प्रयास सरकार का है इस बार के बजट में पांच शक्ती पीठों का विकास होगा और साथ ही शक्ती पीठ परियोजना के लिए पांच रुपए सरकार खर्च करेगे और स्टेट कैपिटल के लिए पांच करोड रुपए रखे गए हैं आपको बिता दें कि दीन दयाल भूमिहिन योजना के तहत पांच सौ करोड रुपए खर्च की जाएंगे और साथ ही नई सडकों के लिए आठ सो एक्तालिस करोड और 36 गड़ में बजट से जुड़ी ये 10 बातें आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं और साथ इसाथ आपको बजट भाशन के कुछ मुख्य बिंदू भी सुनवाएंगे जब वित्तमंत्री ओपी चौधरी ने 36 गड़ विदान सभा के सदन के पटल पर बजट भ काम करती रहेगी और इस बार का जो बजट है इस बजट से काफी उम्मीद है चुकि आगे जिस तरह से लोगसाबा का चुनाव आना है और 11 लोगसाबा की सीटें 36 गड़ में हैं ऐसे में अब तक जितने भी फैसले लिए गया जितने भी